हलो, FLOA के इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में आप देखेंगे कि स्कूल या और्गनाजेशन अकाउंट में लॉगिन करके आप अपने कैंडिडेट्स के रिजल्ट कैसे देख सकते वीडियो के डिस्कूल में दिये वेबसाइट पर क्लिक कीजिए अपना यूजर नेम और पास्वर्ड प्रस्तुत करके लॉगिन कीजिए बाई तरफ स्क्रोल में कैंडिडेट रिजल्ट पर क्लिक कीजिए इस पर आप अपने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या कंपनी के विद्यार्थियों का रिजल्ट एक साथ देख सकते हैं आपको हर कैंडिडेट के डीटेल्स जैसे कैंडिडेट पी आरेन, नाम, क्लास ग्रूप या एज ग्रूप, एक्जाम, एक्जाम डेट, रिजल्ट, कुल प्राप्त गुण याने टोटल मार्क्स, सही जवाब, गलत जवाब दिखाई देगे स्कूल, कॉलेज, युनिवर्सिटी और कंपनी को अपने कैंडिडेट का डिस्ट्रिक्ट रैंक, स्टेट रैंक और नैशनल रैंक का वर्गीकरण प्राप्त होगा इसके आगे ताहिनी तरफ स्क्रोल करके आपको मार्क्शीट और सर्टिफिकेट ये दो आप्शन्स दिखाई देंगे किसी भी Candidate की Marksheet देखने के लिए Marksheet पर क्लिक कीजिए और किसी भी Candidate का Certificate देखने के लिए Certificate पर क्लिक कीजिए ये Marksheet है इसमें आपको आपके परिक्षा के Marks प्राप्त होंगे और आप अपनी Rank देख सकेंगे Marksheet में आपकी जानकरी जैसे नाम, स्कूल या Organization Name, Student PRM, Foreign Language Exam, Class या Age Group आपको दिखाई देगा इसके नीचे Details of Marks है जैसे Correct Answers मतलब सही जवाब, गलत जवाब, सवाल जो छोड़ दिये हैं, प्राप्त गुण और कुल गुण Result Category मतलब आपके Marks के आधार पर आप कौन सी Category में हैं इसका विवरण आपको नीचे दिया गया है, वो देख लीजिए इसके बाद आपको Individual Ranking दिखाई देगा ये Ranking जिला याने District, राज्य याने State और राश्ट्रिय याने National Level पर Class Group के हिसाब से या Age Group के हिसाब से किया गया है ये Certificate है, इस पर आपको अपना नाम, Foreign Language, Exam Date, Age या Class Group दिखाई देगा इस पर आपको अपनी Result Category भी दिखाई देगी नीचे अपना Student PRN दिखाई देगा जो विद्ध्यार्थी, District, State या National Ranking पराप्थ है उन्हें पाई तरफ अपनी Rank दिखाई देगी उत्तीर्ण होए विद्ध्यार्थियों को Marksheet और Certificate दोनों पराप्थ होंगे ध्यान दीजिए, जो विद्ध्यार्थी परिक्षा के लिए उपस्तित नहीं होते है या परिक्षा में उत्तीर्ण नहीं होते है उन्हें सिर्फ Marksheet प्राप्थ होती है इन विद्ध्यार्थियों को Certificate प्राप्थ नहीं होता है आप इस पेज पर किसी भी विशिष्ट कैंडिडेट का रिजल्ट भी देख सकते है इसमें अलग-अलग फिल्टर्ज हैं जिनका इस्तमाल करके आप ये रिजल्ट देख सकते है यहां आप विद्ध्यार्थी का PRN या नाम प्रस्तुत करके सिर्फ उस विद्ध्यार्थी का रिजल्ट देख सकते हैं क्लास, क्लास ग्रूप, कोर्स, एक्जैम डेट, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से आप अलग-अलग रिजल्ट देख सकते हैं इस तरह से आप अपने और्गनाइजेशन के इकठ्थे रिजल्ट देख सकते हैं इसके बाद उत्तीर्ण विद्ध्यार्थियों को अगली लेवल के लिए या दूसरी भाशा के लिए या अनुतिर्ण विद्यार्थियों को उसी लेवल के लिए या दूसरी भाषा के लिए इकठे रजिस्टर करने के लिए Register for exams ये वीडियो देखिए आधिक जानकरी और अपडेट्स के लिए FLOA Education इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन दबाना ना भूले